Hello एवरीवन, जय हिंद। अभी हम Tally Prime के अंदर automatic billing करना देखेंगे। मतलब जब हम automatic billing को करते हैं तो बिल बनाने में हमें बहुत ही कम समय लगता है।
तो मेरा नाम आदित्य है। अब ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो जरूर लाइक कीजिए और Channel को Subscribe करना मत भूलिए। Let's begin.
Automatic billing आप सेल्स वाउचर में भी कर सकते हैं या फिर उसके लिए एक अलग वाउचर क्रिएट कर सकते हैं। तो अभी हम एक अलग वाउचर क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर गेटवे ऑफ टैली है और यहाँ पर क्रिएट में जाना है, इंटर, यहाँ पर वाउचर टाइप, इंटर, यहाँ पर वाउचर टाइप क्रिएशन और यहाँ पर वाउचर नेम, आप जो भी नेम देना चाहते हैं आप दे सकते हैं। जैसे कि देखिए मैं यहाँ पर GST invoice देता हूँ। यहाँ पर सिलेक्ट वाउचर टाइप, तो हमें सेल्स सिलेक्ट करना है क्योंकि हम सेल्स की बिलिंग करना चाहते हैं। उसके बाद एब्रीवेशन, यहाँ पर भी सेल्स रखना है। यहाँ पर एक्टिवेट this voucher, तो इसको एक्टिवेट करना है यस करके, इंटर। यहाँ पर मेथड ऑफ वाउचर नंबरिंग, यहाँ पर automatic, automatic manual override, manual, आप जो भी चाहते हैं आप ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ऑटोमेटिक मैनुअल ओवरराइड इसको लेता हूँ, इंटर। यहाँ पर प्रिवेंट डुप्लीकेट्स, इसको यस करना है। इन सारे ऑप्शन को हमने इसके पहले डिटेल्स में देखा है। यहाँ पर यूज एडवांस कॉन्फ़िगरेशन, इसको यस करना है, इंटर। और मान लीजिए आप इस तरह से इनवॉइस नंबर चाहते हैं तो यहाँ पर उसकी सेटिंग करनी है। तो यहाँ पर स्टार्टिंग नंबर वन रखना है। उसके बाद विड्थ ऑफ न्यूमेरिकल पार्ट, आपको विड्थ कितनी चाहिए, मतलब जीरो जीरो वन चाहिए तो यहाँ पर थ्री टाइप करना है। जीरो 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 वन चाहिए तो यहाँ पर फोर टाइप करना है। तो मैं यहाँ पर थ्री टाइप करता हूँ, इंटर। यहाँ पर पीपील विद जीरो, यहाँ पर यस करना है। मतलब आपके इनवॉइस नंबर के आगे यहाँ पर जीरो जीरो आएंगे और आपकी जो विड्थ है वो सेम रहेगी। यहाँ पर एप्लीकेबल फ्रॉम तो फर्स्ट अप्रैल, यहाँ पर स्टार्टिंग नंबर वन और ईयरली, इंटर इंटर। यहाँ पर एप्लीकेबल फ्रॉम, यहाँ पर फर्स्ट अप्रैल, इंटर। और यहाँ पर प्रीफिक्स डिटेल्स, मतलब स्टार्टिंग में जो हमें चाहिए वो यहाँ पर टाइप करना है। जैसा कि मैं यहाँ पर बीई स्लैश टाइप कर देता हूँ, एंटर एंटर। यहाँ पर सफिक्स डिटेल्स, यहाँ पर applicable from first April, enter. और यहाँ पर हमें इनवॉइस के लास्ट में जो चाहिए वो टाइप करना है, जैसे कि slash twenty one dash twenty two, enter, control A. उसके बाद ये ऑप्शन को आपको पढ़ना है और चाहिए तो यस करना है, अदरवाइज नो ही रखना है, एंटर एंटर एंटर। अभी यहाँ पर प्रिंटिंग की सेटिंग है, प्रिंट वाउचर आफ्टर सेविंग। अगर आप चाहते हैं कि जब भी आप वाउचर को सेव करेंगे तो तुरंत प्रिंट का ऑप्शन आना चाहिए, तो यहाँ पर यस करना है, एंटर। यहाँ पर use for place of supply invoicing, अगर आपकी प्लेस ऑफ सप्लाई इनवॉइसिंग है तो यहाँ पर यस करना है, अदरवाइज नो ही रखना है। यहाँ पर डिफॉल्ट ज्यूरिडिक्शन, आपका जो भी ज्यूरिडिक्शन है उसको टाइप कीजिए, जैसा मैं मुंबई टाइप कर देता हूँ। यहाँ पर सेट अल्टर डिक्लेरेशन, मतलब इनवॉइस के नीचे आप कोई डिक्लेरेशन देना चाहते हैं तो यहाँ पर यस करना है, इंटर। और यहाँ पर आपका जो डिक्लेरेशन है उसको टाइप करना है। यहाँ पर जो ऑलरेडी है उसको मैं वैसे के वैसे रखता हूँ और कंट्रोल ए कर देता हूँ।
यहाँ पर नेम ऑफ क्लास, अगर आपको Automatic Billing करनी है तो यहाँ पर एक क्लास को क्रिएट करना पड़ेगा। जैसा कि मैं यहाँ पर GST invoice इस तरह से एक क्लास क्रिएट कर देता हूँ और यहाँ पर इंटर करना है। अभी हमारा जो क्लास है वो GST invoice, यहाँ पर एक्सक्लूड दिस ग्रुप, मतलब आप Automatic Billing करते वक्त कौन से कौन से ग्रुप्स को नहीं चाहते उनको यहाँ पर एक्सक्लूड करना है। जैसा कि यहाँ पर बैंक ओसी इसकी जरूरत नहीं है तो मैं यहाँ पर एक्सक्लूड कर देता हूँ, इंटर। और यहाँ पर इंक्लूड दिस ग्रुप, आपको कौन से कौन से ग्रुप चाहिए उनको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर bank account, cash in hand account, यहाँ पर सन्ड्री क्रेडिटर्स, उसके बाद यहाँ पर सन्ड्री डेटर्स, जिन ग्रुप्स को आप बिलिंग में चाहते हैं उनको यहाँ पर इंक्लूड में सिलेक्ट करना है। उसके बाद इंटर करना है। उसके बाद हमें यहाँ पर सेल्स के लेजर को डालना है। तो यहाँ पर देखिए सेल्स GST, ये ऑलरेडी सेल्स लेजर क्रिएट है। अगर नहीं है तो आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं या फिर यहाँ पर अल्ट सी करके भी आप क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सेल्स GST इसको मैं सिलेक्ट कर देता हूँ और इंटर कर देता हूँ। और यहाँ पर additional accounting entries, for example taxes, other charges, मतलब जो टैक्सेस होते हैं आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी या फिर अदर चार्जेस होते हैं जैसे कि इंश्योरेंस, पैकिंग एंड फॉरवर्डिंग, इसको हमें यहाँ पर सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पर क्रिएट कर देता हूँ और उसके लिए शॉर्टकट है अल्ट सी। तो यहाँ पर इंश्योरेंस चार्जेस इंटर, यहाँ पर हम इंश्योरेंस चार्जेस ले रहे हैं इसलिए ये इनडायरेक्ट इनकम है। यहाँ पर टाइप ऑफ लेजर, तो यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल, इंटर। यहाँ पर is GST applicable, तो यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल करना है क्योंकि हम इंश्योरेंस चार्जेस पे अलग से GST नहीं लगाना चाहते, टोटल वैल्यू पर हम GST लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल, यहाँ पर include in assessable value calculation for, तो यहाँ पर GST लेना है। उसके बाद गुड्स, सर्विस या फिर बोथ, आप जो भी है सिलेक्ट कीजिए। मैं यहाँ पर बोथ सिलेक्ट कर देता हूँ, कंट्रोल ए। यहाँ पर कैलकुलेशन मेथड, यहाँ पर अलग अलग कैलकुलेशन के मेथड है। मैं यहाँ पर एज यूजर डिपेंडेंट वैल्यू इसको सिलेक्ट कर देता हूँ, इंटर इंटर। और यहाँ पर दूसरा मैं क्रिएट कर देता हूँ packing and forwarding charges, alt C, enter enter. यहाँ पर इनडायरेक्ट इनकम, इंटर, यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल, यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल, यहाँ पर GST, इंटर, यहाँ पर बोथ लेना है। और यहाँ पर मेथड ऑफ कैलकुलेशन, यहाँ पर बेस ऑन वैल्यू इसको लेना है और कंट्रोल ए, यहाँ पर as user defined value, enter enter. और हम यहाँ पर आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी और राउंड ऑफ को लेंगे। यहाँ पर आईजीएसटी ये ऑलरेडी क्रिएट है, इंटर। यहाँ पर सीजीएसटी, इंटर, यहाँ पर एसजीएसटी, इंटर और यहाँ पर राउंड ऑफ, इंटर। और यहाँ पर एज टोटल अमाउंट राउंडिंग इसको लेना है और यहाँ पर नॉर्मल राउंडिंग और यहाँ पर राउंडिंग लिमिट, तो यहाँ पर वन टाइप करना है। उसके बाद कंट्रोल ए करना है और यहाँ पर भी कंट्रोल ए करना है। अभी आपको एस्केप करके बैक जाना है।
और यहाँ पर गेटवे ऑफ टैली, यहाँ पर वाउचर, उसके लिए वी प्रेस करना है। और यहाँ पर सेल्स वाउचर, तो उसके लिए शॉर्टकट है F8। यहाँ पर वाउचर टाइप, यहाँ पर सेल और यहाँ पर GST invoice, ये हमने न्यू क्रिएट किया है। यहाँ पर इंटर कर देता हूँ। और यहाँ पर क्लास, तो क्लास में GST invoice इंटर। तो अभी यहाँ पर देखिए हमारे जो सारे चार्जेस है और टैक्स है वो यहाँ पर ऑटोमेटिक आ चुके हैं। हमें इनवॉइस नंबर डालना है, उसके बाद डेट, उसके बाद रेफरेंस नंबर, इंटर इंटर। यहाँ पर पार्टी नेम को मैं सिलेक्ट कर देता हूँ, Sagar enterprises, control A, control A. और यहाँ पर मैं सी एफ एल बल्ब इसको लेता हूँ, यहाँ पर क्वांटिटी मैं यहाँ पर 12 डाल देता हूँ, इंटर। यहाँ पर रेट ऑटोमेटिक आ चुका है, यहाँ पर अमाउंट और यहाँ पर जो पार्टी है वो विद इन स्टेट है, इसलिए यहाँ पर CGST और SGST automatic calculate हो चुका है और यहाँ पर राउंड ऑफ भी। अब यहाँ पर insurance charges and packing and forwarding charges, इसको हमें मैनुअली डालना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पर रेट वाइज डालना चाहते हैं तो भी डाल सकते हैं, मतलब मैं यहाँ पर 1 डालूंगा तो यहाँ पर इसका 1% आ जाएगा। इंटर, तो यहाँ पर देखिए 9.06, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। आप इसको मैनुअल भी डाल सकते हैं, जैसे कि देखिए मैं यहाँ पर 10 डाल देता हूँ और मैं इंटर करूंगा तो यहाँ पर GST अमाउंट में भी चेंजेस आ जाएगा। इंटर, तो यहाँ पर देखिए GST अमाउंट चेंज हो चुकी है, क्योंकि इस इनडायरेक्ट इनकम पे भी GST चार्ज हो रहा है। उसके बाद packing and forwarding charges, enter, यहाँ पर मैं 10 रुपीज डाल देता हूँ, इंटर। तो इस प्रकार से हम Automatic Billing कर सकते हैं और इसके लिए हमें बहुत ही कम समय लगेगा। उसके बाद कंट्रोल ए करेंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिक प्रिंट का ऑप्शन आ चुका है। अगर आप कंफिगर करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, अगर प्रीव्यू देखना चाहते हैं तो भी देख सकते हैं, या फिर डायरेक्ट प्रिंट करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर प्रीव्यू देखता हूँ और यहाँ पर अल्ट जी कर देता हूँ तो ये जूम हो चुका है और इस तरह से हमारा इनवॉइस शो हो रहा है। तो यहाँ से हम उसको प्रिंट भी कर सकते हैं।
थैंक यू एवरीवन. अगर आपको एक्सेल या जीएसटी रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। और ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक कीजिए और Channel को Subscribe करना मत भूलिए। Thank you.